असलाम लेकुम वीवर्स वेलकम बैक मैं योटी फैमली वीवर्स आज मैं इस वीडियो में अंगरखा साइट पैनल की कटिंग और स्टेचिंग शेयर करूंगी वीवर्स जो मेरी सिस्टर विगनर्स हैं उनके लिए बहुत ही मैंने असान तरीका यूज किया है इस तरीके के स साथ आप सेख सेखेंगे तो मेरी वीडियो को अंट तक देखें ताकि आपको हर चीज की समझ आ जाए कोई भी चीज मिशना हो तो आई ये वेल्स कटिंग स्टार्ट करते हैं कटिंग करने के लिए मैंने कनारी वाली साइड से लंबाई की लंबाई ली है कपड़े की और म इंच मैंने कपड़े की लंबाई ली है आप अपने हिसाब से रख सकते हैं मैंने साथ से आठ साल की बच्ची का अंग्रखा बनाना है तो इसलिए मैंने कम ही इसकी उसके हिसाब से हाइट की हिसाब से मैंने लंबाई ली है और जो फ्रांट साइड से मैंने सेवन इंच एक ये मैंने फ्रांट साइड नीचे रखी है और बैक साइड ऊपर रखी है अब मैं दोनों को बराबर रखते हुए मैंने शूल्डर का माप किया है अब मैं बैक साइड के जो गला है उसकी मार्किंग करूँगी अब मैं front side से गले का mark करूँगी, मैंने 9 इंच इसके V shape में रखते हुए इसका mark किया है विवल्ज जे मैंने जो V side का निशान लगाया है यह मैं front side के लिए मैंने लगाया है यह front side है अब मैं chest के लिए mark करूँगी chest मैंने 14 15 इंच रखनी है तो मैंने एक्स्ट्रा लिया है 15 इंच पे मैंने मार्क किया है अब यहां मैं एक निशान लगा लूँगी अब इस निशान के बराबर रखते हुए मैं कपड़े की मैयर्मेंट करूँगी लंबाई वाली साइड पे मैंने कपड़ा लिया है और एंड तक मैं इसकी जो लंबाई है वो नाप लूँगी वीवर्ज इसके मैं पैनल बनाऊँगी यह मैंने साइड पैनल के लिए कपड़ा लिया है अब इन जो पैनल लिये है यह मैंने इसकी आठ इंच बाई है आप अपने हिसाब से पैनल की पैनल की चुड़ाई जो है वो कम या ज्यादा भी कर सकते है वीवर्ज अगर आपके बढ़ी है तो आप साइट पैनल की चुड़ाई ज्यादा ले सकती हैं मैं साथ से आठ साल की बची का फ्रॉक तियार कर रही हूं तो इसलिए मैंने चुड़ाई इसकी नार्मल ही रखी है अब मैंने इस कपड़े को लगा कर लिया है यह मैंने डबल तैमे कपड़ा लिया है अब मैं इसको डबल रखते हुए इसकी एक साइट से मैं मैयर मिंट करूँगी यहाँ से मैंने दो इंच चुड़ाई ली है अब दूसरी साइट से भी मैं इसके ऑपोजिट साइट से दो इंच चुड़ाई लूँगी अब मैं इसको इस तरह रेब करते हुए कटिंग की अब मैं इसको शूलडर के ब्राबर रखते हुए इसकी अब मैं शूलडर की कटिंग करूँगी अब नीचे से जो एक्स्टा कप्ड़ा है यहां से मैं गुलाई के शेव देते हुए करंगी वीवर्स नीचे से मैंने कटिंग कर ली है फ्रॉक के कलिए मैंने सेट कर ली है अब मैं फ्रांट साइड से कटिंग करूँगी जो नेक लाइन है इसका यहां से मैं कटिंग करूँगी बैक साइड की भी मैं साथ ही कटिंग करूँगी मैंने कप्ड़ की तार कर लिए ये जो इसकेंट मैंने अब दूसरी साइड वाला जो मैंने जो फ्राइड उपर से लेके गले से लेके मैंने दामन तक चोड़ी पटी बनाई है इसको मैं सारे ही शेट पे लगाऊंगी वीवर्द जो मेरे चैनल पे नई हैं जिनों ने अभी तक मेरे चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया तो प्लीज जल्दी से मेरे चैनल को सबस्क्राइब करें और बेल नोटिफकेशन क्वाटन जरूर दुबाएं ताके मेरी हर नए आने वाली वीडियो का नोटिफकेशन सबसे पहले आपको मिल सके वीवर्द एक साइट से मैंने सलाई लगा ली है अब मेरे पास ये लैस है इसको मैं अब पट्टी को फोल्ड करते हुए इस लैस को दर्मियान में रखूंगी और सलाई लगाऊंगी वीवर्द ये जो मैंने लैस है ये एंड तक मैंने लगाई है अब मैंने जो गले की दोनों साइड है इसको बराबर रखते हुए मैंने मार्क किया है जितना मैंने गला गले की लंबाई रखनी है उसी हसाब से मैंने मार्क कर लिया है अब यहां से भी मार्क करूंगी और जितना मैने कट मीचे से रखना है उसी हिसाब से मैं इसका कट रखूँगी मैंने सेवन इंच वे मैंने कट रखा है यहां से मैं कट का निशान लगाwnगा यहां तक ही मैं इस पटी को जोइन करूंगी अब यहां से मैं स्टार्ट करूंगी वीवर्स गले को पहले बराबर कर लें ताकि कोई मसला ना आए बराबर इसको रखते हुए अब स्लाई लगाएं वीवर्स अब मैं आपको पूरा फ्रॉक स्टिच करके दिखाती हूँ ये वीडियो बहुत लंबी हो रही थी मैंने इसके कट कर दिया अब मैं आपको पूरा फ्रॉक स्टिच करके दिखाती हूँ साइट पैनल भी मैंने त्यार कर ली है ये दिखें मैंने फ्रॉक इस तरह त्यार किया है फ्रंट पे मैंने ब्लैकेट जो बनाई है इस पे मैंने बटल लगाई है और एंड पे भी मैंने लेस लगाई है यहां से मैंने साइट पैनल डाले है यह फ्रांट और बैक पे मैंने लेस लगाई है और मैंने जो इसके स्लीज बनाई है वो मैंने ट्राउजर वाले कपड़े के बनाई है